हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल फ्रेंड आज मैं आपको अर्भी की सबजी बनाना बताऊंगी रस वाली अर्भी की सबजी कैसे बनती है सबसे पहले तेल गरम कर लिजिए अच्छी तरह से तेल गरम होने पर आप हम उसमें एड़ करेंगे जीरा करेंगे प्याज और हरीमेज इसमें ना लसुन डलता है ना टमाटर जलते हैं सिर्फ प्याज और हरीमेज का नहीं हरीमेज का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें अब हम अच्छी तरह से इसको मसाले को पकने देंगे प्याज को अब देखे वरेंड आदा पक चुका है हमारा मसाला अब हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ी सी लाल मेर्च और क्योंकि हरीमेज पर डाली है हमने तो लाल मेर्चम थोड़ी सी डालेंगे थोड़ी सी हल्दी एक चम आधा चम मच इस डाला हमने गरम मसाला और नमक स्वातन सार अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसमें अरभी एड़ करेंगे जो मैंने लंबे-लंबे पीस में काट रखी है इसको अच्छी तरह से मिलाएंगे मसालों के साथ माटर नहीं डलते हैं डरभी में क्योंकि इसमें एक लार होती है जो टमाटर लगाने से और ज़्यादा बढ़ ज़ती है इसी तरह से हम इसको फ्राइ करेंगे 15-15 मिंट के लिए ऐसे ही मीडियम आच पे ना गैस फूल करने या ना कम करने इसी तरह से हमने इसको पकाना है 10-15 मिंट जो इसकी लार है वो चली जाती है इसे पकाने से फ्राइ करने से इसी तरह से हम फ्राइ करते रहेंगे इसको हिलाते रहेंगे नहीं तो यह नीचे लग जाएगी गुपकर में कि आधा कि लोर भी फ्रेंड आप जितनी मर्जी क्वांट्रिटी ले सकते हैं उसी इसाब से मसाले घ्यारत सब कुछ है उसी इसाब से डालेंगे अब हम इसमें आधा गिलास पानी कर डालेंगे दस-फंद्रा मिंट के बाद अर्बी में आधा गिलास पानी डालेंगे और अब हम इसमें सिटी लगाने के लिए धकन लगाएंगे सिर्फ इसमें तीन या चार सिटी आने चाहिए यह तीन से ज्यादा हम इसमें नहीं लगाएंगे बहुत ही रसीली सबजी बनती है ऐसे फ्रैंड बहुत ही स्वाधिस्ट कि देखें फ्रैंड तेन सिटी लगाने के बाद मैंने डख़कन कोल के देखो कैसी सब्चीं बने हैं बहुत ही अच्छी पक चुकी है अच्छी तरह सी अगरे आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना शेयर करना कोमेंड करना सब्स्राइब करना मेरी चैनल को ठे तेंक्यू